नमस्कार स्वागत जारखन की फटापट ताजा बड़ी खबरों में पहली बड़ी खबर खबर है कि इस बार टोप पाँच जिहां टोप फाइब तीन लड़के और दो लड़की शामिल है वहीं टोप टेन में छे लड़के और चार लड़किया है सुची में तीसरे नमबर पर डोनुरू, पांचवे पर रुहानी, छट्टे पर स्रिष्टी, डबास और नौव पाइदान पर नौशिन है बतादे की रिजल्ट UPSC की आधिकारिक वेबसाइट UPSC.gov.in और UPSC.nice जिहां NIC.in पर देखा जा सकता है बतादे की वर्ष 2022 में टौप फाइब लड़कियों का कबजा रहा, 2022 की टौपर इशिता किशोर ने 1094 अंक हासिल किये और इनकी नियुक्ती उत्तर परदेश में हुई दूसरी पाइदान पर रही गरीमा लोहिया को 1063 अंक प्राप्त हुए और बिहार में तैनाती हुई जहारखन के गिरीडी में वाहन चेकिंग के दोरान बरामद हुए लगभग 10 लाक रुपए जहारखन के गिरीडी से बड़ी खबर है यहां जीले की पुलिस ने वाहनों की जाँच के दोरान एक बाइक चालक के सपास से 9,95,000 रुपए कैश बरामत किये हैं बताए गया है कि लोगसभाच चुनाओ को लेकर जीले के सरिया थाना अंतरगत प्लाइंग स्कुवाइड टीम वाहनों की जाँच कर रही थी इसी दोरान एक बाइक की टिक्की की तलाशी में यह राशी मिली बाइक चालक ने फिलाल कैश के उचीत सरुत के बारे में जानकारी नहीं दी है मामले की जानकारी इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को दी गई है बतादी की लोकसभा चुनाओ की घोशना के बाद जारखंड के अलग-अलग इलाकों में तलाशी और चापेमारी के दोरान चार करोड 32 लाक रुपए नगत बरामत किये गए हैं इस दिन जारी होगा जारखंड के दस्वी का रिजल्ट जारखंड के दस्वी के छात्रों का इंतिसार जल्द खत्म होने वाला है दरसल जारखंड एकडमी कॉंसिल यानि जैक के दुवारा दस्वी या मैट्रिक एक्जाम का रिजल्ट अप्रेल महिने के अंत तक जारी होने की संभावना है बतादे की इस दो वेबसाइटों का उप्योग करके छात्र अपना रिजल्ट देख सकेंगे पहला है जैक.जारखं.gov.in और दूसरा है जारखंड.nic.in छात्र अपने रोल कोड और रोल नमबर का उप्योग करके अपना रिजल्ट जारी होने के बाद देख सकते हैं बतादे की मैट्रिक परिक्षाए 6 फरवरी से 26 फरवरी 2024 तक आयुजित हुई थी. कक्षा 10 यानि मैट्रिकी परिक्षा में 4 लाग से अधीक शात्र उपस्थित हुए थे. परिक्षाए सुबह की पाली में सुबह 9 बचकर 45 मिनटे, जिहां मिनट से दो पहर 1 बचकर 5 मिनट तक आयुजित की गई. परिक्षार्थियों को बधाई देते हुए मंगलवार को कहा कि उनके परियास आने वाले समय में हमारे देश के भोईश्य को आकार देंगे. खबरों की माने तो एक्सपर अपने पोश्ट में पियम मोदी ने परतिष्ठित सरकारी सेवाओं के लिए असफल उमिद्वारों से भी संपर किया और कहा कि उनके पास आगे सफलता की संभावनाय है. साथ ही यह भी कहा कि भारत आउसरों से सम्रिध है जहां उनकी परतिभाएं वास्तों में चमक सकती है. उन्होंने कहा कि मैं उन सभी को बढ़ाई देता हूँ जिन्होंने सीविल सेवा परिछा 2030 को सफलता पूर्वा कुतिर्न किया है. उनकी कड़ी मेहनत, दिरिधता और समर्पन रंग लाया है जिससे सार्वजनिक सेवा में एक आशाजनक करियर की शुरुवात हुई है. उनके परियास आने वाले समय में हमारे देश के भववश्य को आकार देंगे उन्हें मेरी शुपकामनाएं. अब होगी वाट्सेप में AI की इंट्री मिलेगा हर सवाल का जवाब. Artificial Intelligence तेजी से मानव जीवन में अपनी जगा पर जहां बना रहा है. इन दिनों टेक्नलोजी के शेत्र में अगर किसी टेक्नलोजी की सबसे अधिक चर्चा है तो वो है AI. अब आपके एक कदम और करीब आ गया है. अब AI ने लोगप्रिय मैसेंजर प्लेटफॉर्म वाट्सेप में भी इंट्री कर लिया है. मेटा ने वाट्सेप पर AI फीचर को रोलाउट करना शुरू कर दिया है. फेस्बुक की पैरेंट मेटा के लोगप्रिय मैसेजिंग एप वाट्सेप में AI की टेस्टिंग शुरू हो गई है. बतादी की यूजर्स अब अपने परशनों के जबाब AI के माध्यम से वाट्सेप पर भी पा सकते हैं. कमपनी ने कई यूजर्स को वाट्सेप AI फीचर का एकसेश देना शुरू कर दिया है. कमपनी ने वाट्सेप में चैट मिन्यू में नई चैट शुरू करने के लिए पलस आइकोन के ठीक उपर AI आइकन रखा है. एड़ चैट आइकन के उपर गहरे नीले रंग का एक सरकल दिखाई दे रहा है जो AI का आइकन है. अब मुप्त नहीं रहा Google Chrome हर महिने चुकाने होंगे इतनी पैसे. अगर आप इंटरनेट पर कोई वेबसाइट खोलना चाहते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहले Google Chrome का नाम आता है. Google Chrome एक फ्री ब्राउजर है जिसका उप्योग विभिन प्लेट फॉर्म पर किया जाता है. लेकिन अब Google इसका भुक्तान संस्क्रन लेकर आया है. हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Google ने मुप्त और भुक्तान विकल्पों के साथ Chrome Enterprise Premium नाम से एक नया संस्क्रन पेश किया है. इसे बिसेश रूप से संगठनों और व्योसायों के लिए डिजैन किया गया है जिसमें कमपनी शुल्क के लिए अतिरिक्त सुविधाय परदान करेंगी. कमपनी का यह भी दावा है कि नया Chrome संस्क्रन, Malware, Spyware और Phishing हमलों जैसी चीजों से पोर्न ओनलाइन डेटा सुरक्षा परदान करेंगा यानि नये वर्जन में डेटा चोरी की टेंशन खत्म हो जाएंगी. जैसा की नाम से पता चलता है Chrome Enterprise प्रीमियम उन संगठनों, उद्यमों और बेवसायों के लिए है जो डेटा सुरक्षा के लिए तीसरे पक्च के सौप्ट वियर पर देर पर है. नए संस्क्रन के साथ गूगल सीधे ब्राउजर के भीतर डेटा सुरक्षा उपकरन पेश कर रहा है जिससे एंटी वाइरस या एंटी मैल्वियर एप्लिकेशन डाउनलोट करने की जरूरत खत्म हो जाएगी. गूगल का कहना है कि क्रोम इंटरप्राइज, प्रिमियम मशीनों और उन पर संग्रहित डेटा को नए बग, अनुकलित साइट अनुमतियों, संदिक्द एड़ोन और अधिक से बचाने के लिए स्वचालित अपडेट का एकसे सुपलब्द है. एलन मस्क ने दिया बड़ा जटका पोस्ट लाइक और रिपलाई करने के लिए देने होंगे रुपए. एलन मस्क जब से एकस पूर्वे में ट्वेटर के मालिक वने हैं, तब से उनका पूरा ध्यान एकस पर पैसे कमाने पर हैं. पहले एलन मस्क ने एकस की पेड़ सर्वि निसेज लॉंच की और ब्लू टीक को शुल्क आधारित किया. ब्लू टीक पहले फ्री में मिलता था और इसके लिए कुछ शर्ते थी. जिहां ओनर्सी बनने के बाद एलन मस्क ने शर्तों में बदलाव किये और ब्लू टीक को पैट किया. अब एलन मस्क ने नई उजर्स के होगी. हालाकि उन्होंने ये नहीं बताया है कि इसकी शुल्क क्या होगी. एलन मस्क का मानना है कि फीच लगाने के बाद बॉट और फेक अकाउंट से होने वाले पोस्ट में कम याईगी. क्योंकि फिलहाल कोई भी नया अकाउंट बना कर किसी के भी पक्च में पोस्ट कर एलन मस्क ने कहा है कि बोट को रोकने का यही एक मात्र तरीका है X की नई पोलिसी के मुताबिक X पर पोस्ट करने, किसी के पोस्ट को लाइक करने, किसी पोस्ट को बुक मार्क और किसी पोस्ट पर रिपलाई करने के लिए पैसे दिने होंगे फिर में आप सिर्फ किसी अकाउंट को फोलो कर सकेंगे इस पोलिसी की टेस्टिंग लंबे समय से प्लेटफॉर्म पर SMIM को रोकने के लिए हो रही है भारती रिजर्व बैंक ने इन दो सहकारी बैंकों पर लगाई रोक आरबिय यानी भारती रिजर्व बैंक देश के सभी बैंकों या NBFC के कामकाजों पर नजर बनाये रखती है जब ही कोई बैंक आरबिय के नियमों का उलंगन कर अपनी मन मानी करता है तो आरबिय उस पर जुर्माना लगा सकता है खबर है कि इसी कड़ी में आरबिय ने मुंबई इस्थित सर्वोदय को ओपरेटी बैंक और उत्तर परदेश के परताप गड़ इस्थित नेशनल अर्बन को ओपरेटी बैंक लिमिटेट पर रेस्ट्रिक्शन लगा दिये हैं आरबिय ने 15 अपरेल को सर्वोदय कोओपरेटी बैंक की बिगड़ती बितिय स्थिती के मद्दे नजर उस पर कई अंकुष लगाएं इसमें ग्राहकों पर अपने एक हातों से निकासी की सीमा 15,000 रुपे लगाई गई हैं खबरों की माने तो eligible depositors केवल deposit insurance and credit guarantee corporation से अपनी जमा राशी की 5,000,000 रुपे तक की जमा बिमा दावार राशी प्राप्त करने के हगदार होंगे बैंक पर banking regulations act 1949 की धारा 35 एक इतहत निर्देशों के रूप में अंकुष सोमवार को कारोबार की समाप्ती से लागू हो गए हैं WhatsApp कर रहा link privacy feature की testing WhatsApp ने कथी तोर पर एक नया privacy feature रोलाउट करना शुरू कर दिया है इससे users को अपनी chat में साजह किये गए link का गोपनियता स्तर चुनने में मदद मिलती है इस feature की अभी घोशना नहीं की गई है लेकिन इसे कुछ बीटा testing accounts पर देखा गया है कहा जा रहा है कि WhatsApp एप के अंदर एक नया video view feature भी तयार कर रहा है एक हालिया report में दावा किया गया है कि company linked devices के लिए locked chat feature पर काम कर रही है और इसके आगामी update में उपलब्ध होने की संभावना है WhatsApp ने शुरुवात में मई 2030 में स्मार्टफोन के लिए chat locked feature पेश किया था खबरों की माने तो WhatsApp ने कुछ बीटा टेस्टर्स के लिए एक link privacy feature rollout करना शुरू कर दिया है